अलो फ्रेंज एलिगंस ने की यूटीब चैनल डॉक्राशु तुस्सा आपका सागत कता हूं आज का टॉपिक है वह मैस्टोप पैक से इन पोस्ट बेरियाट्रिक केस्ट जो से बेरियाट्रिक सज़री से ओवर विट पेशन्स होते हैं उनका करीवए 20-40 किलो वजन एक साल म फिर उस टार्ब huh पर अपकी चमड़ी को होती है एतना ज्यदा रिक वर नहीं हो सकती है और ईसकी वज़सेट्च में यह यह तकट आती है इसके रहेवां अंदर से चैकल अनगे मुझेग उने किमिन परन देती है ज्यादा ता केसिस में अगर बहुत डिफलेशन है तो हम ब्रेश्ट इंप्लांट का प्रयोग करते हैं उसके सर्फ में मेस्टोपेक्सी करते हैं मेस्टोपेक्सी माने आपकी लटकी हुई स्कीन है उसको निकालके ब्रेश्ट को अच्छा सेब देना नॉर्मल जगह पर आपकी ब्रेश्ट आजया है जैसे ब्रेश्ट पूरी यहां तक लटक गई है तो उसको नॉर्मल जगह पर लाने की प्रक्रिया को मेस्टोपेक्सी ब कि उनको बाहर का कोई चीज नहीं रखना है तो उनकी आटो अगमेंटेशन करके भी हम मैस्टोफेक्सिक कर सकते हैं मैस्टोफेक्सिक माने ब्रेस लीफ प्रेस्ट करके आपने जो बजन घटाया और इसके जो अड़ेस्टेज्स आप अपने फिगर पर लेना चाहते हैं वह पार सकते हैं सेफ प्रोसीजर है डे के प्रोसीजर भी इसको बोल सकते हैं सुबहे आके सामको चुटी में जाती है एड़िशन्ती ज़रुद नहीं पड़ती है रिजर्ट आपको बहुत अच्छा मिलता है आपकी जो ब्रेश का शेप इतना अच्छा हो जाता है और अपका बॉड़ी जब थीन आउट हुआ है तो उसके साथ में आपका कॉन्फीडंस यह प्रोसीजर बढ़ा सकती है यह प्रोसीजर के बारे में जानना है तो हमारा क्लिन लिए मेन काल की वी बढ़ीए है तो नच्छा में वी स्क्रम हो तो है प्रोसीजर नहीं सेवीजर का बवगा यह प्रोसीजर के लिए प्रोसीजर के कुना मुतने उत्या है कर दो कर दो